हमारा प्रश्न है, डाटाबेस में सूचना किसमें स्टोर होती है? डाटाबेस में जो हमारी सूचना होती है वो किस रूप में स्टोर होती है? Option number A chart, option number B box, option number C folder, option number D table. तो हमारी जो सूचना होती है वो हमारी टेबल के अंदर स्टोर रहती है। कहाँ पर रहती है? टेबल के अंदर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डेटा के कई प्रकार प्रदान करता है। डेटा के कई प्रकार प्रदान कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए वर्ड 2010, option number B Access 2010, option number C Excel 2010, option number D PowerPoint 2010। तो डेटा के कई प्रकार हमें कौन प्रदान करता है? ऑप्शन नंबर बी एक्सेस 2010। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डेटा टाइप का उपयोग उन लंबे टेक्स्ट को स्टोर करने में किया जा सकता है जिनको टेक्स्ट फील्ड में स्टोर नहीं किया जा सकता। तो कौन से डेटा टाइप का उपयोग उन लंबे टेक्स्ट को स्टोर करने के लिए किया जा सकता है? Option number A text, option number B number, option number C memo, option number D currency. तो हमारी जो मेमो डाटा है इसको हम टाइप ही कर सकते हैं, उन लंबे टेक्स्ट के अंदर स्टोर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूजर को फील्ड कैप्शन निर्धारित करने या डेटा एंटर करने के लिए कौन से संकेत देता है? करने के लिए संकेत देता है कौन देता है? Option number A format, option number B input mask, option number C caption, option number D field size. तो इसका जो आंसर होगा हमारा वो होगा ऑप्शन नंबर सी कैप्शन। कौन सा होगा? कैप्शन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी फाइल के विवरण हैं जो उसे पहचानने में मदद करता है, कि कौन से किसी फाइल के विवरण हैं जो उन्हें पहचानने में मदद करते हैं। Option number A desktop properties, option number B Windows property, option number C advance property, option number D document property. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B Windows property. Windows property हमारे किसी भी फाइल या फोल्डर को पहचानने में मदद करता है, उसका नाम, साइज, लोकेशन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसका उपयोग फील्ड में संग्रहित डेटा को चिन्हित करने के लिए किया जाता है? फील्ड में संग्रहित डेटा को चिन्हित करने के लिए किया जाता है। Option number A table, option number B field name, option number C box, option number D bracket. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B field name. Next हमारा क्वेश्चन है, व्यू शॉर्टकट टूलबार में कौन सा विकल्प नहीं है? व्यू शॉर्टकट टूलबार में कौन सा विकल्प नहीं होता है? Option number A design view, option number B pivot table view, option number C pivot chart view, option number D sheet view. तो जो हमारा सीट व्यू है ये व्यू शॉर्टकट टूल बार में नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अगर एक कंप्यूटर अन्य कंप्यूटर को डेटा सेवाएं प्रदान करता है तो उसे किस रूप में जाना जाएगा? Option number A web server, option number B application server, option number C database server, option number D F T P server. तो इसे जाना जाएगा database server. Option number C हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्राथमिक कुंजी है। प्राथमिक कुंजी कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए प्रत्येक रिकॉर्ड को विशिष्ट रूप से पहचानती है, ऑप्शन नंबर बी दोहराया नहीं जा सकता, option number C auto number प्राथमिक कुंजी का एक उदाहरण है, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो हमारी जो प्राथमिक कुंजी है ये हमारी प्रत्येक रिकॉर्ड को विशेष रूप से पहचानती भी है, इसे दोहराया भी नहीं जाता, और ऑटो नंबर प्राथमिक कुंजी का भी एक उदाहरण होती है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रिलेटेड फाइलों के कलेक्शन को क्या कहा जाता है? रिलेटेड फाइलों के कलेक्शन को क्या कहा जाता है? Option number A character, option number B field, option number C record, option number D database. तो इसे कहा जाता है डेटाबेस। क्या कहा जाता है? डेटाबेस। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विद्यमान डॉक्यूमेंट को परिवर्तित करना डॉक्यूमेंट की क्या कहलाता है? डॉक्यूमेंट को परिवर्तित करना डॉक्यूमेंट की क्या कहलाता है? Option number A creating, option number B editing, option number C modifying, option number D adjusting. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B editing. Next हमारा क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक Database Management System है जो कई तरीकों से सूचनाओं को स्टोर, संगठित, एक्सेस, मैनिपुलेट और प्रस्तुत कर सकता है। निम्न में से कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक Database Management System है? Option number A M S Excel Access 2010, option number B M S Word, option number C M S Excel, option number D M S PowerPoint. तो इसके अंदर होगा हमारा option number A M S Access 2010 एक इलेक्ट्रॉनिक Database Management System है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्राइमरी की को होना चाहिए, प्राइमरी की को क्या होना चाहिए? Option number A unique but permit null, option number B unique at not null, option number C non unique and not null, option number D non unique and permit null. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B unique and not null. Primary key को यूनिक एंड नॉट नल होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक डेटाबेस ऑब्जेक्ट है जिसका उपयोग मुख्य स्क्रीन पर रिकॉर्ड लिखने और प्रदर्शित करने तथा मौजूद रिकॉर्ड में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा, फॉर्म। फॉर्म एक डेटाबेस ऑब्जेक्ट है जिसका उपयोग मुख्य स्क्रीन पर रिकॉर्ड लिखने और प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक्सेस 2010 में सूचना को स्टोर करता है। सूचना को स्टोर कौन करता है? Option number A table, option number B queries, option number C report, option number D form. तो इसका आंसर होगा हमारा option number A table. Table Access 2010 में सूचना को स्टोर करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फील्ड में एंटर किए जाने वाले कैरेक्टर की अधिकतम संख्या के बारे में निर्णय करता है। अधिकतम संख्या के बारे में निर्णय कौन करता है? Option number A format, option number B input mask, option number C caption, option number D field size. तो इसका आंसर होगा हमारा option number D field size. Field size field में एंटर किए जाने वाले कैरेक्टर की अधिकतम संख्या के बारे में निर्णय करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निश्चित अवस्था या आवश्यकताओं से मेल करने के लिए कौन से डेटा एंट्री को अवरोधित करता है? Option number A validation text, option number B default value, option number C validation rule, option number D format. तो इसका आंसर होगा हमारा option number C validation rule. Next हमारा क्वेश्चन है, ऐसी विंडो है जिसे आप टेबल में दी गई सूचना को आसानी से देखने के लिए या सूचना में बदलाव करने के लिए तैयार करते हैं और श्रेणीबद्ध करते हैं। Option number A table, option number B queries, option number C report, option number D form. तो आंसर होगा हमारा option number D form. Form ऐसी विंडो है जिसे आप टेबल में दी गई सूचना को आसानी से देखने के लिए और सूचनाओं में बदलाव करने के लिए तैयार करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डेटा टाइप को उपयोग केवल संख्याओं को स्टोर करने के लिए किया जाता है। डेटा टाइप को उपयोग करने के लिए संख्याओं को स्टोर करने के लिए किया जाता है। Option number A auto number, option number B text, option number C number, option number D date time. तो आंसर होगा हमारा option number C number. Next हमारा क्वेश्चन है, डेटा टाइप का उपयोग इमेज, डॉक्यूमेंट, ग्राफ आदि को स्टोर करने के लिए किया जाता है। Option number A hyperlink, option number B OLE object, option number C attachment, option number D description. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B O L E object. Next हमारा क्वेश्चन है, डेटा एंट्री को आसान बनाता है और आवश्यकता के अनुसार डेटा के प्रदर्शन को नियंत्रित करता है। इनमें से कौन सा हमारा डेटा एंट्री को आसान बनाता है और आवश्यकता के अनुसार डेटा को प्रदर्शित करने पर वो नियंत्रित भी करता है। Next option number A format, option number B input mask, option number C caption, option number D field size. तो इसका आंसर होगा हमारा option number B input mask. Next हमारा क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस एक क्या है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस एक्सेस क्या है? Option number A R D B M S, option number B D R B M S, option number C A D B M S, option number D D D B M S. तो हमारा जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है वो है R D B M S. Option number A हमारा सी जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस 2010 में उपलब्ध डेटाबेस ऑब्जेक्ट है। उपलब्ध डेटाबेस ऑब्जेक्ट कौन सा है? Option number A macros, option number B forms, option number C report, option number D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक डेटाबेस का कार्य है। एक डेटाबेस का कार्य क्या है? ऑप्शन नंबर ए सभी इनपुट डेटा की जांच करना, ऑप्शन नंबर बी सभी वर्तनी की जांच करना, option number C input data को इकट्ठा और व्यवस्थित करना, ऑप्शन नंबर डी ये सभी। तो इसका आंसर होगा हमारा इनपुट डेटा को इकट्ठा करना और व्यवस्थित करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा सी जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, छात्र डाटाबेस में प्राथमिक कुंजी का एक अच्छा उदाहरण कौन सा है? छात्र डाटाबेस में प्राथमिक कुंजी का एक अच्छा उदाहरण कौन सा है? Option number A phone number, option number B नाम, ऑप्शन नंबर सी पता, ऑप्शन नंबर डी रोल नंबर। तो इसका आंसर होगा हमारा option number D roll number. Next हमारा क्वेश्चन है, डेटाबेस से जानकारी के लिए अनुरोध है। Option number A query, option number B criteria, option number C object, option number D conditions. तो इसका आंसर होगा हमारा option number A query. Query database से जानकारी के लिए अनुरोध करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अंतर संबंधीय डेटा के समूह को क्या कहते हैं? अंतर संबंधीय डेटा के समूह को क्या कहते हैं? Option number A sheet, option number B table, option number C database, option number D file. इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी डेटाबेस।